दोस्तों, मैं Razique Ali Shah आज आपको पंच तुलसी के बारे में बताने जा रहा हूँ। जो पांच किस्म की तुलसियों से बना हुआ अर्क है, उसमें पांच किस्म की तुलसियों का अर्क मिलाया हुआ है। पहले तुलसी का नाम है राम तुलसी, दूसरे तुलसी का नाम है कृष्ण तुलसी और तीसरे तुलसी का नाम है जिसे उपयोग किया गया है वो है वन तुलसी और चौथी तुलसी का नाम है श्वेत तुलसी और सबसे हटकर बेहतरीन और ख़ास तुलसी जिसका नाम है अर्जक तुलसी। तुलसी यही है पंच तुलसी, जिसे आधुनिक तरीके से अर्क निकालकर पांच किस्म की तुलसी का मिश्रण कर हमारे dhanwantari ने पंच तुलसी ड्रॉप तैयार किया है। ये ड्रॉप आज की तारीख में पूरे विश्व में बहुत ही कारगर सिद्ध हो रहा है, क्योंकि आज का हवाओं का जो वातावरण है ना, वो पूरी तरह से दूषित हो चुका है। हवा में, पानी में, जलवायु में प्रदूषण होने की वजह से जो हमारा खान पान है वो दूषित होता चला जा रहा है। इससे हमें जो सबसे ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है ना, वो है हमारी हेल्थ, हमारी सेहत। आजकल कोई भी बीमारी जो वो सेल के ज़रिए, ऑर्गन के ज़रिए या सिस्टम के माध्यम से या टिश्यू के ज़रिए या हमारे शरीर के अलग-अलग तरह के रोगों को उत्पन्न किए जा रही है। तो ये जो पंच तुलसी है, ये जो पंच तुलसी है, ये जो बाहर से आने वाले या अंदर से होने वाले जितने भी हमारे शरीर में रोग उत्पन्न हो रहे हैं, उन सबको नियंत्रण करने का काम ये पंच तुलसी करता है। क्योंकि पुरातन आयुर्वेदिक में लिखा गया है कि तुलसी का अर्क इस्तेमाल करने से स्वास्थ्य से संबंधी रोगों पर फायदे होते हैं। पुराने ज़माने में हर घर में तुलसी का पौधा लगाया जाता था और उस ज़माने में हमारी दादी तुलसी के कुछ पत्ते तोड़कर उसका अर्क निकाल के हमें देती थी। वो हमारे घर की वातावरण के हवा को शुद्ध रखती थी, हमें ऑक्सीजन प्रदान करती थी। तुलसी के अंदर एक दवा का गुण है जिसके इस्तेमाल से हमारा स्वास्थ्य और सेहत अच्छी रहती है। सबसे ख़ास बात यह है, तुलसी जो है ना, वो एंटी बैक्टीरियल है, एंटी मलेरियल है, एंटी फंगल है। तुलसी जो है वो एंटी फ्लू भी है। जो तुलसी से जितने भी प्रकार के जो रोग है ना, जो वातावरण से हमें मिलते हैं, ऐसे रोगों को तुलसी के इस्तेमाल से रोका जा सकता है। तो हम सबको तुलसी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। आज सर्दी हो या खांसी हो या बुखार हो जाए, नाक से लेकर कोई भी परेशानी हो, सांस लेने में परेशानी हो, हमारे फेफड़े को लेकर कोई तकलीफ़ हो, अगर आपको कोई अपने लंग्स या फेफड़े को शुद्ध करना है तो पंच तुलसी का इस्तेमाल ज़रूर करें।
पंच तुलसी ड्रॉप ये आपके सर से लेकर पाँव के नाखून तक के सभी किस्म की बीमारी में कारगर साबित हो चुका है। बाल सफ़ेद होना, हमारे शरीर के त्वचा स्किन में जो भी रोग है जैसे एलर्जी, खुजली, उसको दूर करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। आज हमारे शरीर में जितने भी पार्ट है यानी अंग है, इन सब पर पंच तुलसी का अर्क काम करता है। जैसे दिल की बीमारी हो या पेट के अलग अलग किस्म की विकार हो या किसी को डायरिया हुआ हो, खून के अंदर जो आरबीसी की मात्रा बढ़ानी होती है तो तुलसी का ड्रॉप इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, हीमोग्लोबिन का जो लेवल आज के दौर में जो घट रहा है, जैसे हमारे महिला माताओं में अक्सर लेडीज़ में देखा जाता है कि हीमोग्लोबिन यानी खून की कमी ज़्यादा होती है, तो हीमोग्लोबिन को बढ़ाने के लिए, उसका लेवल बढ़ाने के लिए, खून की कमी को बढ़ाने के लिए तुलसी का अच्छा प्रयोग किया जा सकता है। इसके अलावा गठिया रोग हो गया, घुटने का दर्द हो गया, आपके पैरों में हाथों में किसी भी किस्म की तकलीफ़ होती हो, इसमें भी पंच तुलसी ड्रॉप कारगर सिद्ध होता है। हमारी company Dhanwantari distributor private limited ने ये बहुत अच्छा और बढ़िया एक पहल की है, जिन्होंने पंच तुलसी ड्रॉप निकाला है और इसका इस्तेमाल कोई भी इंसान चाय या पानी में या पीने के पानी में के माध्यम से सिर्फ पाँच बूंद लेना है गर्म पानी में, जिससे आप एकदम सुरक्षित रह सकते हैं। ये पंच तुलसी अब तक बहुत ही उम्दा क्वालिटी की तैयार करके आप तक पहुंचाने का काम हमारे Dhanwantari कंपनी के सीएमडी आदरणीय डॉक्टर रमेश पाटिल सर, जिन्होंने हमें इस भारतवर्ष में पंच तुलसी के माध्यम से अलग अलग तुलसी, पांच किस्म की जो तुलसी है वो हमें इस भारतवर्ष में प्रदान की है। जो अक्सर तो कैसा है, हम एक तुलसी या दो तुलसी या तीन तुलसी हमें अवेलेबल हो जाएंगी, लेकिन एक साथ पांच तुलसी, एक साथ पांच तुलसी यानी राम तुलसी, कृष्ण तुलसी, वन तुलसी, श्वेत तुलसी और जो पांचवी है अर्जक तुलसी, ये एक साथ मिलना पॉसिबल नहीं है। मगर हमारे डॉक्टर साहब ने इसको एक साथ कॉम्बिनेशन में लाकर हमें कम से कम जैसा पुराने ज़माने में जो बोला जाता था कि तुलसी 200 बीमारियों का इलाज कर सकती है, अनेक बीमारियों का इलाज कर सकती है, 200 से ज़्यादा बीमारियों का। ये 100% आयुर्वेदिक पंच तुलसी जो है ना, 100% आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है। तो दोस्तों, चाहे कुछ भी हो जाए, हमारे घर के अंदर पंच तुलसी का सेवन हम ज़रूर करेंगे। Dhanwantari डिस्ट्रीब्यूटर प्राइवेट लिमिटेड का पंच तुलसी। दोस्तों, पंच तुलसी से हमारे बॉडी के जो टॉक्सिन्स है, जो हमारे पेट के अंदर हवा से, प्रदूषण से, पानी से, या हमारे जो हम जो आजकल के जो हम खाना खा रहे हैं, इससे जो पेस्टिसाइड जो जो क्या बोलेंगे उसको, वायरस हमारे शरीर के अंदर जो जा रहा है, इससे भी इस टॉक्सिन को बाहर निकालने का काम भी पंच तुलसी करता है। पंच तुलसी ये एक पंच तुलसी जो है ना, ये डिटॉक्सीफाइंग, क्लींजिंग और प्यूरीफाइंग करने का काम भी हमारा Dhanwantari का पंच तुलसी करता है। दोस्तों, अक्सर हमारे घर के अंदर आधी रात को या कभी भी हमारे जो छोटे बच्चे होते हैं उनको एक फ्लू यानी बुखार आ जाना, उस टाइम कोई चीज़ अवेलेबल नहीं रही, तो हमारे घर के अंदर अगर हम पंच तुलसी रखते हैं तो गर्म पानी में एक साथ पाँच बूंद अगर हम पंच तुलसी के उस बच्चे को पिला देते हैं तो उसका बुखार जो है वो पूरी तरह से निकल जाता है। अक्सर हमने इसमें देखा है जिनको 102 के ऊपर भी बुखार रहा है तो ये पंच तुलसी से उसका बुखार निकल चुका था। दोस्तों, पंच तुलसी शुगर वाले पेशेंट पे, ल्यूकोडर्मा जिसे कोढ़ की बीमारी होती है उस पर, और जिनके कान में तकलीफ़ होती है उस पर भी, और एंटी कैंसर जिसे कहा जाता है, और एंटी फ्लू, ऐसी काफ़ी चीज़ों पे पंच तुलसी अच्छा वर्क करता है। जिनको हार्ट की प्रॉब्लम होती है उस पर भी पंच तुलसी, Dhanwantari का पंच तुलसी बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करता है। तो दोस्तों, भूल ना जाना, हमारे घर में पंच तुलसी ड्राप रखना। दोस्तों, अक्सर आज जो जैसा ये माहौल चल रहा है, जो वायरस का माहौल चल रहा है, इसमें हमारे को जो हमारे सांस लेने के लिए जो हमारे ऑक्सीजन लेवल की कमी देखी जा रही है, तो हमारे खून को जो ऑक्सीजन लगता है, हमारे खून की ऑक्सीजन को पूरा करने का काम भी हमारा पंच तुलसी ड्राप करता है। तो इतना बेहतरीन और उम्दा प्रोडक्ट जो हमें डॉक्टर हमारे श्री आदरणीय डॉक्टर रमेश पाटिल सर ने जो हमें दिया है, हम इनका बड़े तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने इस भारतवर्ष के लोगों के लिए इतना बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट पंच तुलसी की शक्ल में हमें दिया, जिससे न जाने अनेकों रोगों से हम बच सकते हैं। तो दोस्तों, कोई और नहीं, original Dhanwantari distributor private limited का पंच तुलसी ही वापरे। और दोस्तों, अगर ये हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो आपसे निवेदन है कि हमारा वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ताकि अनेकों लोगों तक के ये पंच तुलसी की माहिती जा सके। यही आपसे इल्तिजा है मेरे दोस्तों। धन्यवाद, धन्यवाद।